प्रिय विद्यार्थियों, <clears throat> जयत संस्कृतम। मैं डॉक्टर गीताराम शर्मा, सह आचार्य Haridev जोशी, राजकीय कन्या महाविद्यालय बांसवाड़ा। पिछले वीडियो में अभिज्ञान शाकुन्तलम के चतुर्थ अंक के प्रथम श्लोक तक का हो गया था। उसमें विस्कंबक के माध्यम से और दुर्वासा के साप की सूचना दर्शकों को दी गई थी। उससे आगे आज विस्कंबक के बाद अभिनय शुरू होता है मंच पर और ततः प्रविशत सुप्तोत्थित शिष्य। मंच पर एक शिष्य का प्रवेश होता है, कण्व का शिष्य है ये। और शिष्य ये कहता है कि मैं यह जानने के लिए उपस्थित हुआ हूँ या मुझे प्रवास से लौटे हुए ऋषि कश्यप ने यह जानकारी करने के लिए भेजा है कि प्रकाश हो गया है कि नहीं हो गया है, रात अभी कितनी शेष है। घूम करके और देख करके वो कहता है, ओ प्रकाश हो ही गया। याते कतोस्तशिखरं पतौषधीनाम् आविष्कृतोरुणपुरसर एकतोर्कः तेजोदयस्य युगपद्व्यसनोदयाभ्यां लोको नियम्यत इवात्मदशान्तरेषु। बहुत बहुत ही अच्छा प्यारा श्लोक है, परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत उपयोगी है। कण्व शिष्य कहता है कि देखिए क्या दृश्य है इस समय का। याति एकतो, याति एकतो संधि हो गई यहाँ। इको से याति की इकार था उसको यकार हो गया, यात्येकतो अस्त शिखरम पति औषधीनाम। ये औषधीनाम है ना, ये पति ही विसर्ग औषधीनाम विसर्ग का हो गया। तो एकतः एक और तो एक दिशा में देखता हूं तो औषधीनाम पति, औषधियों का अधिष्ठाता स्वामी, औषधियों का पति औषधिपति चंद्रमा को कहा गया है। तो एक तरफ तो औषधिपति अर्थात चंद्रमा अस्त शिखरम याति, अस्ताचल की ओर जा रहा है, है ना। सूर्य जिस बिंदु पर अस्त होते हैं उसको अस्ताचल कहते हैं, और जहां जिस बिंदु पर आकाश के जिस बिंदु पर उदित होते हैं उसको उदयाचल कहते हैं। तो एक तरफ तो औषधिपति अर्थात चंद्रमा अस्ताचल की ओर प्रस्थान कर रहे हैं, अर्थात डूबने ही वाले हैं। और दूसरी तरफ़ आविष्कृतोरुण पुरसर एकतोर्क और दूसरी ओर एकतः अर्क, एक तरफ़, दूसरी दिशा में अर्क, सूर्य। क्या कर रहे हैं सूर्य? आविष्कृत, प्रकट होने वाले हैं, प्रकट हो रहे हैं। अरुण पुरसर पुरसर मने आगे करके, अरुण को आगे करके, सूर्य को अरुण सारथी भी कहा जाता है। सूर्य से पहले अरुणोदय होता है, सूर्योदय से पहले तो ऐसा कहते हैं कि वो जो अरुणोदय है ना, अरुण है ना, वह सूर्य का सारथी है। तो एक तरफ़ अरुण को आगे करके सूर्य उदित हो रहे हैं, आविष्कृत हो रहे हैं। एक दिशा में चंद्रमा अस्ताचल की ओर और उसी समय दूसरी दिशा में, उसी दिशा, उसी दूसरी दिशा में सूर्य उदयाचल की ओर में प्रकट हो रहे हैं। ये दो तेजों का उदय और अस्त होने की घटना एक साथ ही क्या बताती है? तेजोद्वयस्य युगपत् व्यसनोदयाभ्याम। तेजोदयस्य, दो तेजों का युगपथ एक साथ, युगपथ साथ साथ एक ही समय पर व्यसन और उदय। व्यसन कहते हैं अस्त होना और उदित होना। चंद्रमा का व्यसन अर्थात चंद्रमा का अस्त होना और सूर्य का उदय होना। तो अपने व्यसन और उदय इन दो क्रियाओं के साथ समय एक है, किसी का व्यसन हो रहा है, अस्त हो रहा है और किसी का अस्त हो रहा है। लोको नियम्यत इव आत्मदशांतरेषु। मानो ये दो, ये घटनाएँ लोक को मानो इन दो घटनाओं के द्वारा लोक नियमित किया जा रहा हो, लोक को सिखाया जा रहा हो। मानो इन दो घटनाओं के एक साथ घटित होने के उदाहरण के द्वारा लोक शिक्षित किया जा रहा हो, लोक शिक्षा दी जा रही हो, क्या दिए मानो उत्प्रेक्षा है ना, मानो लोक को ये शिक्षा दी जा रही हो, सिखाया जा रहा हो कि आत्मशांतरेशु, कि ये लोक की स्वयं की दशा यही है, अर्थात संसार ऐसा ही है। संसार ठीक है, सुख दुख, लाभ हानि, जय पराजय, उदय अस्त, संयोग वियोग, राग द्वेष के द्वैत का सम्मिश्रण है।
एक ही समय में कहीं किलकारी गूंजती है तो कहीं आंसुओं की बौछार छूटती है। एक ही समय में एक खिलखिलाता है तो एक करुण क्रंदन करता है। संसार है ही ऐसा। अखिल संसार सुख दुख का मिश्रण है, संयोग वियोग का मिश्रण है, लाभ हानि के द्वैत का मिश्रण है, जय पराजय के का मिश्रण है। संसार की वास्तविकता यही है। इसलिए लोक मानो, लोक को सिखाया जा रहा हो कि किसी के लिए सुख स्थायी नहीं और किसी के लिए दुख भी स्थायी नहीं। ये वही चंद्रमा है जो रात भर आकाश का सितारा बनकर के अटखेलियाँ करता रहा था, लेकिन उसके जाने का समय आ गया। ये वही सूर्य है जो रात भर अंधेरे कुएँ में पड़ा, अंधेरे आकाश में पड़ा हुआ था, छिपा हुआ था, और अब उसका समय उदित होने का आ गया। तो मानो ये दो घटनाएँ, संयोग और वियोग, दुख और सुख, लाभ हानि, जय पराजय, राग द्वेष आदि के आगमन और गमन की ओर सूचना दे रही है, द्वैत का भान करा रही हो। अब देखिए यहाँ पर शकुंतला के साथ दुष्यंत का जो संयोग था वो पराकाष्ठा पर था, प्रेम पराकाष्ठा पर था, लेकिन आगे वियोग के छड़ाने वाले हैं। इसलिए मानो ये घटना याद दिलाती हूँ कि दुख में विचलित नहीं होना, सुख में मतवाला नहीं होना। लोको नियमित इवात्मदशांतरेषु, मानो लोक ये अनुशासित किया जा रहा हो, लोगों को ये शिक्षा दी जा रही हो, मानो कि उसकी आत्मदशा यही है, उसकी वास्तविकता यही है। इस प्रकार ये कण्व के शिष्य को अनुभव होता है। अपिच और भी अंतर्हिते शशिन सैव कुमुदवती में दृष्टिं नन्दयति संस्मरणीय शोभा इष्ट प्रवास जनितान्यबला जनस्य दुखानि नूनमतिमात सुसहानि। और कहता है कि अगले उसी क्रम में कण्व शिष्य कहते हैं कि देखिए शशिनी, शशिनी, ससिन शब्द की सप्तमी का एक ससिनी, चंद्रमा के अंतर्हिते, अंतर्हित हो जाने पर, अंतर्धान हो जाने पर सैव कुमुदवती, कुमुदिनी वही है। कुमुदिनी, कुमुद जो है ना, एक एक विशेष प्रकार का कमल है जो रात में खिलता है। और कुमुद की मादा कुमुदिनी चंद्रमा के साथ स्त्री और पुरुष का उदाहरण बनाने के लिए कुमुद को कुमुदिनी में बदला है। तो वो जो कुमुदवती है, कुमुदिनी है ना, बड़ी आनंदित हो रही थी, बड़ी मुस्कुरा रही थी, बड़ी खिलखिला रही थी, बड़ी आनंदित थी। लेकिन अब क्योंकि चंद्रमा छिप रहा है, चंद्रमा अंतर्धान हो रहा है तो वह वही कुमुदवती जो आनंद के मारे फूले नहीं समाती थी, जिसकी शोभा अत्यंत मनोहारिणी थी, जो आँखों के लिए आँखों को लुभाती थी, दृष्टि नंदित संस्मरणीय शोभा, वह स्मरणीय शोभा वाली, वह यादगार शोभा वाली कुमुदनी अब दृष्टि को नंदित नहीं करती, अब आँखों को नहीं लुभाती, अब दृष्टि को आनंदित नहीं करती। अर्थात इष्ट प्रवास जनता निबला जन दृष्टांत है सही कहा है। इष्ट के प्रवास से उत्पन्न जो दुखानी, देखिए दुखानी चतुर्थ पंक्ति में ऐसे दुख, कौन से दुख? जो इष्ट के अपने प्रिय व्यक्ति के वियोग से उत्पन्न है, ऐसे दुख अबलाजनस्य, तृतीय पंक्ति अबलाजनस्य, स्त्रियों के लिए, स्त्रियों के लिए नूनम निश्चित ही अतिमात्र सुसहानी अत्यंत असहनीय होते हैं। अर्थात स्त्रियाँ अपने प्रिय के वियोग के दुख को मुश्किल से ही सहन कर पाती। इष्ट के प्रवास से उत्पन्न दुख अबलाओं के लिए, कोमल स्त्रियों के लिए बहुत असहनीय होते हैं। इसलिए ये जो कुमुदनी है ना, चंद्रमा के रहते हुए जो कुमुदनी अत्यंत आकर्षक रूप में प्रफुल्लित होकर हो, हो रही थी, वही कुमुदनी अब आँखों को लुभा नहीं रही है, अर्थात उसकी शोभा वैसी नहीं रही है, ऐसे कहता है। ये दोनों घटनाएँ शकुंतला के भावी वियोग और विरह और उसके कारण उत्पन्न होने वाले दुख की सूचना देती है। तो उसी समय अनुसुईया प्रियंवदा में वार्तालाप होती है कि सखी जो भी हो, यद्यपि हमने प्रेम कैसे किया जाता है और कैसे निभाया जाता है इन सब बातों को तो नहीं जानती, लेकिन इतना ज़रूर है कि उस राजा ने ठीक तो नहीं किया। एक तो धोखे से विवाह, एक तो इस तरह से विवाह किया कन्यू की अनुपस्थिति में, और फिर विवाह करने के बाद इतने दिन बीत जाने के बाद भी कोई समाचार नहीं आया, तो ये ठीक तो नहीं किया। ऐसे चर्चा वो करते हैं। तभी प्रियंवदा दौड़ी दौड़ी आती है, पिछले पेज इसमें से मैंने छोड़ दिए गद्य थी उसमें, कि सखी जल्दी करो जल्दी करो, शकुंतला की विदाई की तैयारी करो। अनुसुईया कहती है, ये कैसे होगा? विदाई कैसे संभव है? अभी तो पिताजी को पता तक नहीं है। <coughs> विदाई कोई हमारी इच्छा से थोड़ी होगी। प्रेमा कहती सखी, सब काम हो गया। अनुसुईया कहती, कैसे हुआ? तो प्रेमदा कहती है कि अभी अभी मैं कि अभी भी घटना बताती हूँ। मैं शकुंतला से ये पूछने के लिए गई थी कि उसको ठीक से नींद आई कि नहीं आई। अनुसुईया, फिर क्या हुआ? तो प्रियमदा कहती है, तब जो है ना मैंने ये देखा कि पिताजी शकुंतला के पास खड़े हैं और लज्जा के कारण सिर झुकाए हुए शकुंतला बैठी है और पिताजी कह रहे हैं, सुशिष्य परिदत्ताम विद्या एवं अशोचनीयासी समृता बेटी, जैसे कोई गुरु अच्छे शिष्य को अपनी विद्या को दे करके निश्चिंत हो जाता है कि अब इस विद्या के प्रसार प्रचार और इसकी उपयोग उपयोगी बनाने में कोई भी चिंता नहीं है। इसी प्रकार एक पिता अपनी पुत्री को सुयोग्य वर को दे करके निश्चिंत हो जाता है। मैं भी निश्चिंत निश्चिंत हो गया हूँ, मैं आज ही तुझे तेरे पति के घर भेज दूँगा, ऐसा पिताजी ने कहा है। अनुसुईया अनुसुईया कहती है कि लेकिन प्रियंवदा ये बताओ कि ये सब बात पिताजी को बताई किसने? अतः केन सूचित तात कश्यप वृतांत, तात कश्यप को यह घटना बताई किसने? प्रियंवदा बताती हूँ। अग्नि शरणम प्रविश्यंत शरीर बिना छंदोमया वाणिया। मुनिवर तात अग्निवेदी की ओर जा रहे थे तो वहाँ पर बिना शरीर की आ, शरीर के बिना छंदोमयी वाणी हुई, शरीर बिना आकाशवाणी हुई। अनुसुईया बड़े विस्मय से कैसे हुई जरा बता। प्रियंवदा ने संस्कृत श्लोक पढ़ के, क्योंकि आकाशवाणी है ना, वैसे तो प्रियंवदा अनुसुईया प्राकृत बोलती हैं, लेकिन यहाँ चूँकि देववाणी है इसलिए देववाणी को आकाशवाणी को संस्कृत में दुष्यन्ते नाहितम तेजो दधाना भूतये भुव अवेहि तनया ब्रह्मन अग्निगर्भा समीमिव। हे ब्रह्मन, अंतिम हे ब्रह्मन, तुम अवेही, आप ये जान लो। क्या जान लो? ये जान लो तनयाम अपनी बेटी को इस रूप में जान लो। किस रूप में? इस रूप में जान लो कि आपकी दे, बे, बेटी ने दुष्यंतेन आहितम तेजो दधाना भूत धारण करने हुई वाली जान लो, या आपकी बेटी ने दुष्यंत का आहित तेज, दुष्यंत के द्वारा स्थापित तेज धारण किया है। और किसके लिए? भूत भुव, लोक कल्याण के लिए। अर्थात आपकी बेटी दुष्यंत के द्वारा गर्भवती है।
आपकी पुत्री ने लोक कल्याण की, लोक कल्याण के लिए दुष्यंत के तेज को धारण कर लिया है, ये जान लो। और दुष्यंत के द्वारा तेज धारण की हुई आपकी पुत्री ठीक वैसे ही है जैसे अग्नि को अपने गर्भ में धारण करने वाली समी की लकड़ी, समी की डाल हो। जो शमी है ना, समी जिसको खेजड़ी कहते हैं, उसके अंदर अग्नि बहुत प्रदीप्त होती है, प्रसुप्त होती है। जैसे ही अग्नि का उस लकड़ी को जलाया जाता है तो बड़ी प्रखर अग्नि उसमें से प्रदीप्त होती है। तो अर्थात शकुंतला के गर्भ में दुष्यंत का तेज है। ऐसे दुष्यंत के तेज को धारण करने वाली अपनी पुत्री को तुम ऐसी समी की लता के समान समझो, समी की डाल के समान समझो, जिसके अंदर अग्नि का प्रचुर भंडार है। ऐसे कहा उन्होंने। सखी, दोनों सखी, अब तो जब ये बात पता लग गई तब तो खुशी की लहर दौड़ गई। अब दोनों सखियों ने कहा भाई तैयारी करें, तो सब ला करके और मांगलिक अवसर है तो सब इकट्ठी हो गई और शकुंतला को तैयार करने लगी। सखियों ने उसको नहलाया और कहा, सखी तुम्हारा ये जो मन स्नान है ना, ये मंगलमय हो, ये विशेष समय का स्नान है, अब ये मंगलमय हो। ऐसा कहकर के नहलाती है शकुंतला, मेरी सखियों तुम्हारा स्वागत है, यहाँ बैठो। और दोनों दो सखियाँ मंगल पात, मंगल आभूषणों से भरा हुआ पात्र लेकर के आती हैं और कहती हैं, अरे तैयार तो हो जा, याद अत्ते मंगल आलमन बिरजाव, तू तैयार हो जा जिससे हम तेरे मांगलिक मांगलिक प्रक्रिया तुम्हारी कर दें, अर्थात टीका आदि लगा दें। शकुंतला मेरे लिए बहुत है इतना, आज के बाद सखियों के द्वारा सजाना धजाना मेरे लिए दुर्लभ हो जाएगा, ऐसे कहती है। दोनों सखी और रोने लग जाती है, दोनों सखियाँ उसको सांत्वना देती हैं, सखी मंगल के समय पर रोना ठीक नहीं है, इस प्रकार उसके आंसू को पहुँचती हैं। प्रेमदा कहती है कि यद्यपि यह शरीर तो आभूषणों के अनुकूल है, होने तो आभूषण चाहिए, लेकिन क्या करें, अब यह जंगल में पैदा होने वाले घास फूस के द्वारा, दूब के द्वारा, पत्तों के द्वारा उसको सजाया जा रहा है, बल्कि सजाया नहीं जा रहा है बल्कि बिगाड़ा जा रहा है। दोनों तभी दो शिष्य आते हैं, हाथ में कुछ अलंकरणों का एक पात्र है, अलंकारों का, आभूषणों का, और कहते हैं ये अलंकार लीजिए। सभी बड़े आश्चर्य होकर के देखती हैं, अलंकार कहाँ से आ गए, सब देखती हैं। तो ये दोनों देख जब देखती हैं तब गौतमी कहती है, गौतमी ये कौन है? ये कण्व की धर्म बहन है और आजीवन ब्रह्मचारिणी है यहाँ पर। तो गौतमी कहती है ये बस नारद, ये जो बच्चे लेके आए उनसे का नाम नारद, बस नारद, ये कैसे हुआ, ये आभूषण कहाँ से लाए हो? प्रथम कहता है कि ये तात कश्यप के प्रभाव से आए। गौतमी क्या उन्होंने उनकी मानसिक सिद्धि है, क्या उन्होंने उनको मन से प्रकट किया है? तब कहता है कि नहीं ऐसा नहीं है, न खलु श्रूयताम। दूसरा कहता है ऐसा नहीं सुनो, यत्र भवता वयम आज्ञप्ता शकुंतला हेतु वनस्पतिभ्य पुष्पान आहरति। हमको आज्ञा दी थी गुरुजी ने कि शकुंतला के अलंकरण के लिए और पेड़ पौधों से, पेड़ों से फूल ले आओ, ऐसे कहा। तो जब हम गए तो एक विचित्र घटना घटी। बहुत अच्छा श्लोक है, बहुत प्यारा श्लोक है। शौभम के नजदिन्दु पाण्डुतर्ण मांगल्यमाविष्कृतं निस्माविष्कृत निश्छूतचरणोपभोग सुलभ लाक्षारस केनचित्। अन्येभ्यो वनदेवता करतलै आपर्वभागोत्थितै दत्तान्याभरणानि तत किसलयोद्वेद प्रथे द्वंद्वी। शिष्य कहता है कि हम जैसे ही आभूषण लेने के लिए गए तो विचित्र घटना घटी पेड़ों के नीचे। बोले केनचिदिंदु पांडु केनचित तरुणा, किसी पेड़ ने तरुणा तृतीया, तरु की तृतीया तरुणा, किसी तरुण तरुण पेड़ ने तो शौभम रेशमी वस्त्र, कैसा रेशमी वस्त्र? मांगल्यम, जो मंगल के समय पर पहने जाने वाला वस्त्र है। प्राचीन भारत में और अभी भी रेशमी वस्त्र को मंगल के अवसर पर पहनने की परंपरा है। विशेषकर लड़कियाँ जब सुहाग के प्रतीक के रूप में उसको धारण करती हैं, आज भी किस कुछ स्थानों पर फेरा इत्यादि होते हैं तो रेशमी वस्त्र से ही होते हैं। तो किसी पेड़ ने तो मांगल्यम मंगलकारी या मांगलिक क्षौभम रेशमी वस्त्र आविष्कृतम प्रकट कर दिया। जैसे ही ऋषि वो गए फूल लेने के लिए तो किसी पेड़ से रेशमी वस्त्र निकल पड़ा और किसी ने केनचित, दूसरी पंक्ति केनचित, और किसी पेड़ ने लाक्षारसा, पैरों में लगाने का एक रंग, लाल रंग जैसा होता है, उसको महावर कहते हैं, आलक तक। लाक्षारस, लाख के से रस का होता है, वो रंग का होता है। तो किसी पेड़ ने लाक्षारस महावर निष्ठूत निष्ठूत निचोड़ दिया, टपकने लगा। पेड़ों की डालों से, पत्तों के पत्तों के छोरों से महावर टपकने लगा। कैसा है वो? चरणोपभोग सुलभ, पैरों के उपभोग के लिए सुलभ। पैरों के उपभोग में या पैरों में मंगल के समय पर सुहाग के प्रतीक के रूप में मंगल के समय पर लगाया जाने वाला जो लाक्षारस है वो किसी पेड़ से निचोड़ने लगा। और अन्येभ्यो वन देवता करतलई आपर्व भागोत्थितई, और अन्येभ्यो अन्य वन देवताओं ने अपने करतलों से, अन्य अपने करतलों से, अपनी हथेलियों से, ऐसी हथेलियों से जो आपर्व भागोत्थितई, जो कोहनी तक उठी हुई थी, कोहनी तक उठी हुई हथेलियों से दत्तानी दे दिए, आभरणानी आभूषण तत् किसलयोद्भेद प्रतिद्वंद्वी, वो आभूषण कैसे थे? किसलयों के उत्पन्न होने से प्रतिस्पर्धा करते हुए, अर्थात ऐसा लग रहा था जैसे उनमें से किसलय निकल रहे हो, लाल लाल कोपल निकल, तो कोपलों वो आभूषण ऐसे थे जैसे उनके पेड़ों की किसलय हों। तो पेड़ों के पत्तों, पेड़ों के कोमल किसलयों से प्रतिस्पर्धा करने वाले, करते, प्रतिस्पर्धा मतलब होड़सी करने वाले आभूषण दे दिए किससे? वन देवताओं ने। काय से? अपने हाथों से। कौन से हाथों से? करतलों से। कौन से करतलों से? जो आपर भागोत थे, जो कलाई तक उठे हुए थे। तो कुल मिलाकर के किसी ने रेशमी वस्त्र दिया तो किसी ने चरणों पर लगाने के लिए महावर दिया, अन्य वन देवताओं ने अपने कलाई तक उठे हुए हाथों से और किसलियों के समान सुंदर किसलियों से प्रतिस्पर्धा करने वाले वो आभूषण दे दिए। इस प्रकार की घटना घटी, ऐसा वो ऋषि कहता है। बस आज इतना ही।